जैशिराम मित्रो मैं आज आप सबको अच्छे नौमी 2022 के बारे में बताने जा रहा हूं मैं आज आप सबको अच्छे नौमी के दिन आउले का कुछ विशेश और चमतकारी उपायों के बारे में बताने जा रहा हूं जिसको करके घर में सुक्षान्ती, शम्रिधी और अपने जीवन को खुशहाल बना शकते हैं हर शालकार्तिक मास के सुकलपक्ष की नौमी को अच्छे नौमी मनाये जाने की प्रमपरा है इसे आवला नौमी भी कहा जाता है इस दिन भगवान विष्णू और आवले की बिर्च की पूजा की जाती है पोरानिक मान्यताओं के अनुसार आवले के पेड़ में भगवान विष्णू का वास होता है इसलिए इस दिन आवले के पेड़ की पूजा करने से मंचाहब रान प्राप्त होता है ऐसा माना जाता है कि अच्छे नौमी पर आउले के कुछ बिशेश उपाय करने से धन्स बंदिश मशाएं खत्म हो सकती है आईए आज मैं आप सब को इन चमतकारी उपायों के बारे में बताता हूँ पापों से चुटकारा पाने के लिए यह उपाय आपको करना चाहिए वैसे तो अच्छे नौमी पर आउले की पेंड की पूजा अत्याधिक फलदाई होती है लेकिन दोनों पक्षों की एकादेशी पर भी इसका प्रियोग बहुत सुभ होता है एकादेशी पर जो लोग पानी में आउले का रस डालका रसनान करते हैं उनके सारे पापनश्ट हो जाते हैं अनधन के प्राप्ति के लिए अच्छे नौमी के दिन आउले के ब्रिक्ष के नीचे गरीबों को भोजन कराना बहुत ही उतम माना गया है जो लोग ये उपाय करते हैं उनके घर में अनधन के भंडार कभी खतम नहीं होते हैं सभी मनकामनाओं की पूर्ति और सभी कष्टों से छुटकारा पाने के लिए अच्छे नौमी पर आउले का दान करना बहुत सुभमाना जाता है ऐसा करने से इंसान की हर मनकामना पूरी हो जाती है और जीवन के सारे कष्ट भी दूर हो जाते हैं घर से नकरात्म कूर्जा को खतम करने और सुक्समृध्धी प्राप्त करने के लिए अच्छे नौमी के दिन घर की आजपास आउले का पोधे लगाना भी बहुत सुभमाना गया है सास्त्रों के अनुसार ऐसा करने से घर में नकरात्म कूर्जा प्रविश नहीं करती है और घर की सुक्समृध्धी बनी धरती है माना जाता है कि घर के आजपास आउले की पोधा लगा होने से किसी की बूरी नजर भी परिवार को नहीं लगती है क्योंकि यह पोधा ही सारी नकरात्म कूर्जा अपने आप में समा लेता है भगवान बिश्णू की कृपा और घौर में मालक्षमी की बाश करने के लिए आउले की पूजा करने से ना सिर्थ भगवान बिश्णू का असिरबाद मिलता है बलकि माता लक्षमी भी परसंद होती है एक आदिसी पर भगवान विश्णू के साथ माता लक्षमी की पूजा करें और उन्हें आवला अर्पित करें कहा जाता है कि ऐसा करने से घर में विश्णू जी खुशिया और मालक्षमी धन लेकर पधारते है मित्रो यह जनकारी आपको कैसी लगी अगर यह जनकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक कर देना और हाँ बेल आइकन को दबाना ना भूना क्योंकि मैं इस चैनल पर हिंदू सनातन धर में से जुड़ी ब्रततेवहार, पूजापाठ और बेद पुराणों में बरनित सिद्चमतकारी मंत्रों का वीडियो रेगुलर बेस पर लेकर आता राता हूँ इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पाहले मिले और आप इसका लाप प्राप्त कर सके और मैं अच्छे नमी आउला नमी का बहुत सारे वीडियो इस चैनल पर अप्लोड कर रखा हूँ आप उसे देखें और उसका लाप प्राप्त करें तब तक के लिए इतना ही धन्य बाबा